Hello civil engineers, myself Sandeep Singh, professional estimation and billing engineer, और आप सभी इंजीनियर्स के लिए कॉर्पोरेट ट्रेनर इंजीनियर्स में आप सभी का reinforce training institute for civil engineers के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर स्वागत करता हूं। और आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा कि जो आपके Minor Bridges होते हैं, जो आपके कलवर्ट्स होते हैं, उसमें जो आपको Toe wall दिया रहता है, तो उस Toe wall का क्या Function होता है, हम Toe wall क्यों प्रोवाइड करते हैं, ये सारी चीज़ें आज मैं आपके सेशन में डिस्कस करूंगा। और इसके साथ में जो आपकी ड्राइंग्स होती हैं, उस ड्राइंग से हम Toe wall का किस तरह से एनालिसिस करते हैं, उसकी ड्राइंग को कैसे रीड करते हैं और ड्राइंग में से क्वांटिटी को कैसे टेक ऑफ किया जाता है, ये सारी चीज़ें आज हम डिस्कस कर रहे होंगे। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी दिखाने की कोशिश करूंगा कि कंस्ट्रक्शन साइट पे, कलवर्ट्स में और एक्चुअली Minor Bridges में जो हम Toe wall बनाते हैं वो आपका कैसा दिखेगा, वो आपको साइट पे कैसा दिखेगा, वो भी मैं आज आपको कुछ फोटोग्राफ्स की हेल्प से दिखाने की कोशिश करूँगा। ओके, और इसके पहले जो हमारे सेशंस हुए थे वो हमारा Major Bridge का सेशन हुआ था। जो Major Bridge है उसका पूरा का पूरा सीरीज ड्राइंग को कैसे रीड करते हैं ये मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, और अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और ये जो आप वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो आपका Minor Bridge की सीरीज का तीसरा वीडियो है, जिसके पहले वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि आपका Minor Bridge क्या होता है, उसका क्लासिफिकेशन हम कैसे करते हैं स्पान के बिहाफ पे। और Minor Bridge के दूसरे वीडियो में हमने देखा था कि आपका Shear Key क्या होता है। और ये अभी आप मेरे साथ तीसरा वीडियो देख रहे हैं जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि आपका Toe wall क्या होता है, इसका पूरा एनालिसिस देखेंगे। तो आपने ब्रिजेस की सीरीज़ के एक भी वीडियो अगर नहीं देखे हैं, अगर आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो आप हमारे YouTube channel reinforce training institute for civil engineers पे जाके देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे हों तो प्लीज़ आपने लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए एंड आप हमारे जो चैनल है उसको सब्सक्राइब करिए and don't forget to press the bell icon, तो आपको इसी तरह से न्यू वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा। तो फिर आप बने रहिए हमारे साथ, हम करते हैं अपने सेशन का स्टार्ट। तो यहाँ पे आपको एक ड्राइंग दिख रहा होगा, तो इस ड्राइंग, ये जो आप ड्राइंग देख रहे हैं ना, वो क्या है, आपका Minor Bridge का ड्राइंग है जो कि आपको Culvert की तरह दिख रहा है। ओके, तो सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि आपका जो Toe wall होता है वो क्या होता है। बेसिकली Toe wall क्या होता है, एक आपका PCC प्लेन सीमेंट कंक्रीट का स्ट्रक्चर होता है जो कि हम upstream और downstream साइड दोनों में प्रोवाइड करते हैं। दो Toe wall आपकी upstream साइड में आएंगी, दो Toe wall आपकी downstream साइड में आएंगी। एक स्ट्रक्चर में आपकी चार Toe wall आती हैं। तो Toe wall हम क्यों प्रोवाइड करते हैं? Toe wall हम इसलिए प्रोवाइड करते हैं जो आपका embankment होता है उस embankment के बॉटम में हम लोग Toe wall प्रोवाइड करते हैं, जो कि embankment की सॉइल को होल्ड करके रखता है। जो आपकी embankment की सॉइल है उसको स्प्रेड नहीं होने देता है, जो embankment की सॉइल है उसको फैलने से आपका Toe wall बचाता है, इसलिए हम Toe wall प्रोवाइड करते हैं। ये Toe wall का पहला Function है। Toe wall का दूसरा Function क्या होता है, अब आपका वाटर बॉडी स्ट्रक्चर है, आपका जो वाटर होता है वो upstream साइड से आपका downstream साइड में फ्लो हो रहा होता है। तो Toe wall क्या करता है, आपकी जो embankment की सॉइल है और आपका वाटर है उसको सेपरेट करता है। यदि हम Toe wall प्रोवाइड नहीं करेंगे तो जो आपकी embankment की सॉइल है वो डायरेक्टली वाटर के कांटेक्ट में आएगी। अगर वो डायरेक्टली वाटर के कांटेक्ट में आएगी तो आपका वाटर के साथ साथ आपकी सॉइल भी बह जाएगी। यदि embankment का सॉइल बह गया तो पूरा embankment बह जाएगा। यदि एक बार पूरा embankment बह गया तो जो आपका स्ट्रक्चर है वो भी स्टेबल नहीं रहेगा, उसमें भी आपकी अनस्टेबिलिटी आ जाएगी, तो आपका स्ट्रक्चर भी आपका पानी के साथ बहने के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। कि I hope कि अब आपको समझ में आया हो कि हम Toe wall क्यों प्रोवाइड करते हैं। तो आप आप ड्राइंग में देखिए कि ड्राइंग में Toe wall आपको कैसा दिखाई देगा। ये देखेंगे आपको क्या दे रखा है, ये पूरा एक Minor Bridge का ड्राइंग दे रखा है। इसमें आप देखने की कोशिश करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपको Toe wall कैसे दिया जाता है। एक स्ट्रक्चर में आपकी चार Toe wall आती हैं। कितनी Toe wall आती हैं? आपकी चार Toe wall आती हैं। तो वो कैसे दिखाई देंगी प्लान में वो देखिए। ये क्या है आपका Minor Bridge का आपको प्लान दिया हुआ है। अब इस Minor Bridge के प्लान में आपको चार Toe wall कहाँ दिख रही हैं वो आप देखिए कि आपको चार Toe wall कहाँ दिख रही हैं। ये देखेंगे आप, यहाँ पे आपको ये चार Toe wall दी हुई हैं। ये क्या आपको चार Toe wall यहाँ पे दी हुई हैं। ये आपका फर्स्ट Toe wall है, आप ये देखेंगे। पहले आप इसको ये देख लीजिए जो आपका ब्रिज है वो किस तरह से बना हुआ है। आपका जो रोड है वो इस तरह से जा रहा है। आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा जो आपका रोड है वो इस तरह से जा रहा है। ये क्या जा रहा है, हमारा रोड जा रहा है। रोड समझ लें आप, हाईवे समझ लें, कुछ भी समझ लें, वो कि इस तरह से जा रहा है। क्लियर। और इसमें जो हमारा Minor Bridge बना हुआ है वो कुछ इस तरह से बना हुआ है। पहले मैं आपको एक ओवरव्यू पूरा बता देता हूँ ताकि आपको सारी चीज़ें क्लियर समझ में आए। इसमें जो हमारा Minor Bridge बना हुआ है वो कुछ इस तरह से बना हुआ है, ये देखेंगे आप, ये हमारा Minor Bridge बना हुआ है, ये इस तरह से Minor Bridge बना हुआ है। क्लियर। और ये क्या है, इसकी upstream साइड है, जो आप ये देख रहे हैं ना, ये आपकी upstream साइड है। और ये क्या है, आपकी downstream साइड है। यहाँ पे लिखा हुआ भी है, अभी मैं आपको जूम करके दिखाऊंगा। अभी मैं सिर्फ आपको प्लान बता रहा हूँ ताकि आप पूरा एक ओवरऑल, आपका जो ओवरऑल स्ट्रक्चर है आप उसको थोड़ा सा समझ लें कि चीज़ें किस तरह से ड्राइंग में दिखाई देती हैं। ये देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ भी है, ये क्या है आपका upstream साइड है और ये क्या है आपका downstream साइड है। तो इस तरह से अब आपको एक पूरा स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा। तो यहाँ पे आपको Toe wall कहाँ दिया जाता है वो देखिए आप, ये आपको embankment के बॉटम में यहाँ पे हम Toe wall प्रोवाइड करते हैं, जो कि ये दिया हुआ है। आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। ये आपको Toe wall दिया हुआ है, ये देखेंगे, ये आपका फर्स्ट Toe wall है, ये कुछ इस तरह से आएगा। ये, ये आपका फर्स्ट Toe wall है, ये, ये आपका फर्स्ट Toe wall है, ये आपका सेकेंड Toe wall है, ये देखेंगे आप, ये आपका सेकेंड Toe wall बना हुआ है। ये आपका downstream साइड में ये देखेंगे आपका ये थर्ड Toe wall बना हुआ है इस तरह से, और ये downstream साइड में आपका फोर्थ Toe wall बना हुआ है। इस तरह से आपकी चार Toe wall आ रही हैं। आप देखेंगे, मैं इसको आपको बताता हूँ, ये आपका क्या फर्स्ट Toe wall है और ये आपको सेकेंड Toe wall दे रखा है। तो जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था, upstream साइड में आपकी दो Toe wall आएंगी, तो ये आपकी दो Toe wall हो गई हैं। Downstream साइड में भी आप दो Toe wall देखेंगे, ये आपका थर्ड है और ये आपका फोर्थ है।
तो आपको प्लान में चीज़ें कुछ इस तरह से दिखाई देंगी। अभी हो सकता है आपको नहीं दिखाई दे रहा हो, लेकिन अभी मैं इसको थोड़ा जूम करके दिखाऊंगा। आपको जूम करके दिखाऊंगा तो आप बिल्कुल क्लियर देख पाएंगे कि आपको Toe wall किस तरह से दिखाई देता है। चलिए फिर हम इसको जूम करते हैं। आपको एक ओवरऑल स्ट्रक्चर समझ में आ गया होगा। अभी हम इसको क्या करते हैं, जूम करते हैं। जूम करेंगे तो आपको सारी चीज़ें क्लियर दिखाई देंगी। ये देखेंगे आप, जूम करने पर सिर्फ आप एक Toe wall देख पाएंगे। ये देखेंगे, ये आपको पूरा Toe wall दिखाई देगा जूम करने पर इस तरह से। ये आप जूम करने से इस तरह से देख पाएंगे, ये आपको Toe wall दिया हुआ है। ये देखेंगे, ये आपका Toe wall दे रखा है इस तरह से। ये क्या है, आपका Toe wall है। ये लिखा हुआ भी आप देख सकते हैं, ये आपका Toe wall दे रखा है। और यहाँ पे देख रहे हैं ये पूरा embankment आ रहा है। ये जो आप देख पा रहे हैं ना, ये क्या है, पूरा embankment है इस तरह से। ये तो embankment किससे बनता है, आपका सॉइल से बनता है। तो जो आपका Toe wall होता है ना, वो embankment के बॉटम में प्रोवाइड किया जाता है, ताकि आपका सॉइल को होल्ड करके रखे, सॉइल आपकी स्प्रेड ना हो, सॉइल और वाटर का कोई कांटेक्ट ना हो, सॉइल का erosion ना हो, सॉइल आपका पानी के साथ बहे ना, इसलिए हम Toe wall को प्रोवाइड करते हैं। तो ये आपको प्लान में कुछ इस तरह से दिखाई देता है। इसी चीज़ को आप सेक्शन में देखेंगे तो सेक्शन में आपको किस तरह से दिखाई देगा, ये देखेंगे आपको सेक्शन में इस तरह से Toe wall कुछ दिखाई देगा। ये जरा सा दिखाई दे रहा है, देखेंगे आप इस तरह से। ये आपको Toe wall में, ये सेक्शन में कुछ इस तरह से आपको Toe wall दिखाई देगा। ये देखेंगे, इसका मैं अभी आपको पूरा सेक्शन भी दिखाऊंगा जिसमें आपका सारा क्वांटिटी दिया रहेगा, जहां से आप क्वांटिटी टेक ऑफ करके इसका Estimation और Costing कर सकते हैं। लेकिन अभी आपको जो upstream साइड है उसके सेक्शन में आपको Toe wall कुछ इस तरह से दिखाई देगा। ये लिखा हुआ है PCC Toe wall। तो ये मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दिया है, लेकिन इसका डिटेलिंग अभी बाकी है। तो डिटेलिंग देखने से पहले आप ये समझ लीजिए कि आपको ये साइट पे कुछ इस तरह से दिखाई देगा। आप इसको कंस्ट्रक्शन साइट पे देखेंगे तो Toe wall कैसा दिखाई देगा वो भी देख लीजिए आप। आप देखेंगे कि कंस्ट्रक्शन साइट पे आपको Toe wall किस तरह से दिखाई देगा, ये देखेंगे। इस पिक्चर को आप ध्यान से देखिए। इस पिक्चर में आप जो स्ट्रक्चर देख रहे हैं, जो PCC का स्ट्रक्चर देख रहे हैं, वो हमारा क्या है, Toe wall है। ये आपको पूरा Toe wall दिया हुआ है। ये हमारा क्या है, Toe wall है। ये देखेंगे, ये पूरा एक PCC का स्ट्रक्चर है, प्लेन सीमेंट कंक्रीट का। इसमें कोई भी RCC नहीं आता है, सिर्फ PCC का स्ट्रक्चर है। और ये आपको क्या दे रखा है इन्होंने, ये पूरा आपका सॉइल दे रखा है। ये देखेंगे, ये आपका क्या है, पूरा सॉइल दे रखा है इस तरह से। ये क्या है, पूरा सॉइल है। ये किसका सॉइल है, आपका embankment का सॉइल है। तो आप ये देखेंगे, जैसा कि मैंने आपको बताया था, आपका Toe wall क्या है, embankment के बॉटम में प्रोवाइड किया जा रहा है। Embankment के बॉटम में आपका Toe wall आ रहा है, जो कि ये सॉइल है, इस सॉइल को स्प्रेड होने से बचा रहा है। ये पहला काम है। दूसरा काम क्या है, ये आपका वाटर बॉडी स्ट्रक्चर है। ये इस तरह से यहाँ से वाटर फ्लो होता है। ये देखेंगे इस तरह से क्या होता है, ये आपका वाटर फ्लो होता है। इस तरह से यहाँ से ये वाटर फ्लो हो रहा होता है।
अब Minor Bridge है तो वाटर ही फ्लो होगा आपका, इस तरह से आपका वाटर फ्लो हो रहा था। अगर हम ये अगर Toe wall नहीं बनाएंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो आपका वाटर फ्लो हो रहा है, यहाँ पे जो आपका वाटर फ्लो होगा वो क्या होगा, डायरेक्टली आपका सॉइल के कॉन्टैक्ट में आएगा। यहाँ पे जो आपका वाटर फ्लो होगा वो क्या होगा, डायरेक्टली सॉइल के कॉन्टैक्ट में आएगा। अगर ये वाटर डायरेक्टली सॉइल के कांटेक्ट में आएगा तो क्या है, आपका ये जो सॉइल है embankment का वो बह जाएगा, आपका क्या हो जाएगा, उसका erosion हो जाएगा, पानी के साथ पूरा का पूरा आपका सॉइल बह जाएगा। सॉइल बह गया तो आपका पूरा embankment भी बह जाएगा, पता भी नहीं चलेगा कि आपका ब्रिज कहाँ गया। तो I hope अभी आपको समझ में आ रहा हो कि हम ये Toe wall क्यों प्रोवाइड करते हैं। थोड़ा इसको पूरा देखेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। मैं आपको एक दूसरा पिक्चर दिखाता हूँ ताकि आप इसको थोड़ा और अच्छे से समझ पाएँ। ये आप इसका दूसरा पिक्चर देखेंगे जिसमें आपको दोनों साइड की Toe wall दिखेंगी और आपको पूरा सॉइल दिखेगा। ये देखेंगे आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। ये देखेंगे पूरा आपको ये embankment का ये इस तरह से ये पूरा सॉइल दे रखा है। ये देखेंगे ये आपका क्या आ रहा है, ये पूरा सॉइल आ रहा है। अब इस सॉइल को प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, इस तरह से ये Toe wall प्रोवाइड कर रहे हैं ताकि, और यहाँ से आपको पता है यहाँ से ये पानी बहेगा ही बहेगा, इस तरह से आपका ये पानी जाएगा। अगर आप स्ट्रीम साइड है तो इस तरह से पानी जाएगा, downstream साइड है तो वापस आएगा, सीधी सी बात है, नॉर्मल से कॉमन सेंस है। तो ये आपका जो Toe wall है वो इस सॉइल को प्रोटेक्ट करेगा। I hope ये दोनों साइड दे रखा है, आप ये देख सकते हैं, इस साइड भी आप देख सकते हैं, इस साइड भी आपको दे रखा है इस तरह से, ये इस साइड भी आपको इस तरह से दे रखा है। तो ये सॉइल को ये प्रोटेक्ट करने का काम कर रहा है। जो आप ये सॉइल देख रहे हैं ना इस तरह से, ये इसको प्रोटेक्ट करने का काम कर रहा है। तो ये हमारा Toe wall का Function होता है। नेक्स्ट हम इसको देखेंगे किस तरह से दिखाई देगा। एक पिक्चर और मैं आपको दिखाता हूँ जहाँ पे आपको और सारी चीज़ें क्लियर दिखेंगी। जब ये पूरा बन जाएगा तो आपको कुछ ये इस तरह से दिखाई दे रहा होगा। अब इसमें आपको Toe wall कहाँ पे है, ये Toe wall देखेंगे आप। पहले जो आप पिक्चर देख रहे थे वो किसका था, Culvert का पिक्चर था। अभी आप जो पिक्चर देख रहे हैं वो किसका है, Minor Bridge का है। तो इसमें चीज़ें आपको कुछ इस तरह से दिखाई देंगी। ये देखेंगे इसमें जो आपका Toe wall है वो इस तरह से कुछ दिया हुआ है। ये देखेंगे ये आपका Toe wall है, ये कुछ आपका इस तरह से ये Toe wall दे रखा है इस तरह से। और यहाँ पे ये पूरा आपका embankment का सॉइल आ रहा है। अभी आपको यहाँ पे हो सकता है embankment का सॉइल नहीं दिखाई दे। क्यों नहीं दिखाई देगा? क्योंकि ये ऊपर से स्टोन का पिचिंग हो रखा है। ये देखेंगे ये पूरा क्या हो रखा है, स्टोन का पिचिंग हो रखा है इस तरह से। ये अभी पूरा क्या हो रखा है, स्टोन का पिचिंग हो रखा है। इसके नीचे क्या है, आपका सॉइल है। तो उसी सॉइल को प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग ये Toe wall बना रहे हैं, क्योंकि आपका इस तरह से पानी फ्लो हो रहा होता है। Downstream में देखेंगे तो कुछ इस तरह से ही आपका पानी फ्लो हो रहा होता है। इस पानी के साथ साथ ये आपका सॉइल भी बह जाएगा। तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए हम लोग ये Toe wall बना रहे हैं। अभी मैंने आपको सभी एंगल से दिखा दिया है कि आपको ड्राइंग में Toe wall कैसे दिखाई देगा और आपको एक्चुअली Minor Bridges में और आपको culverts में Toe wall किस तरह से दिखाई देगा, उसका क्या Function होता है, वो सारी चीज़ें मैंने आपको दिखा दी हैं।
अभी मैं इसका आपको एक क्रॉस सेक्शन और दिखाता हूँ ड्राइंग में, जिसमें आपको पूरा डिटेल पता चलेगा, ताकि आप इसका प्रॉपर तरह से Estimation, क्वांटिटी सर्वेइंग और इसकी Costing का एनालिसिस कर सकें। तो चलिए एक बार हम फिर चलते हैं आपकी ड्राइंग पे। तो ये देखेंगे ये इसका ड्राइंग है। इस ड्राइंग में आपको मैं एक सेक्शन और दिखाता हूँ जिसमें आपको ये पूरा डिटेल में दे रखा है। ये देखेंगे ये आपको पूरा डिटेल दे रखा है Toe wall का। I hope कि आप इसको देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे देखेंगे आपको ये पूरा Toe wall का डिटेल दे रखा है, ये आपको Toe wall का डिटेल दे रखा है। तो इसमें सबसे पहले क्या होता है, आपका PCC आता है। तो ये आपको PCC का डिटेल दे रखा है। ये देखेंगे आपको ये प्लेन सीमेंट कंक्रीट दे रखा है। ये क्या है, आपका प्लेन सीमेंट कंक्रीट है, जिसकी ग्रेड कितनी है, एम फिफ्टीन है। PCC दे रखा है आपको एम फिफ्टीन ग्रेड का, क्लियर। और जो PCC का थिकनेस है वो भी इन्होंने यहाँ पे दे रखा है। PCC का थिकनेस कितना है आपका, ये हंड्रेड एम एम का आपको थिकनेस दे रखा है। इसके ऊपर से हम लोग क्या बना रहे हैं, अपना Toe wall बना रहे हैं। Toe wall भी आपका बेसिकली PCC का ही स्ट्रक्चर होता है, प्लेन सीमेंट कंक्रीट का। तो इसके ऊपर से आपका क्या आ रहा है, इस तरह से ये Toe wall आ रहा है। तो ये देखेंगे ये Toe wall का क्या है, फर्स्ट स्टेप है, और ये आपका Toe wall का सेकेंड स्टेप है। तो जो आपका Toe wall है इसका जो फर्स्ट स्टेप है उसकी आपको जो ब्रेथ है वो कितनी दे रखी है, उसका ब्रेथ आपको 500 हंड्रेड एम एम दे रखा है। ये देखेंगे Toe wall का फर्स्ट स्टेप है उसका ब्रेथ कितना है आपका 500 हंड्रेड एम एम दे रखा है, और उसकी जो डेप्थ है वो कितनी है, 150 एम एम दे रखी है। ये देखेंगे आपको ये 150 एम एम डेप्थ दे रखी है। और जो Toe wall का जो सेकेंड स्टेप है, तो सेकेंड स्टेप का ब्रेथ कितना है वो आपको 200 एम एम दे रखा है, जो कि आपको टॉप में दिखाई देगा। और इसकी जो डेप्थ है वो कितनी है, आपको 500 एम एम दे रखी है। सेकेंड स्टेप का डेप्थ कितना है, 500 एम एम है। टोटल आप देखेंगे तो जो आपका Toe wall है उसकी डेप्थ कितनी होगी आपकी इन्वर्ट लेवल से, वो आपकी 650 एम एम हो जाएगी। जो आपका इन्वर्ट लेवल होता है, मतलब जो आप स्ट्रक्चर बनाने जा रहे हैं उस स्ट्रक्चर का जो सबसे बॉटम लेवल होता है, आप Minor Bridge बनाएं, आप Culvert बनाएं, उसका जो सबसे बॉटम स्ट्रक्चर होता है उसको हम क्या बोलते हैं, इन्वर्ट लेवल बोलते हैं। तो इन्वर्ट लेवल से जो आपकी डेप्थ होगी वो कितनी होगी, 650 एम एम होगी। क्लियर, 650 एम एम होगी। तो ये आपने देखा, इस तरह से आपका ये Toe wall का पूरा डिटेल दे रखा है। लेकिन Toe wall की लेंथ कितनी होगी, यहाँ पे हमने क्या देखा, Toe wall का ब्रेथ कितना है, Toe wall की थिकनेस कितनी है, Toe wall के जो अलग अलग स्टेप्स हैं उसकी डेप्थ कितनी है, वो हमने यहाँ पे देख ली। लेकिन ये Toe wall की जो लेंथ होगी वो कितनी होगी, ये देखेंगे। ये जो आपका Toe wall है इसकी लेंथ कितनी होगी, ये जो Toe wall है उसकी जो लेंथ कितनी होगी, ये आप जो देख रहे हैं इस तरह से जो Toe wall बनेगा, तो इस Toe wall की जो लेंथ है वो कितनी होगी वो भी मैं आपको अभी बताऊंगा कि इस Toe wall की लेंथ कितनी होगी। इस Toe wall की लेंथ देखने के लिए हमें कहाँ पर जाना पड़ेगा, जो आपका स्ट्रक्चर है उसका प्लान देखना पड़ेगा, तो आप इस Toe wall की लेंथ का एनालिसिस कर सकते हैं। तो चलिए फिर हम इस स्ट्रक्चर के प्लान में चलते हैं ताकि आप इसका लेंथ निकाल पाएँ कि कितना होगा।
क्लियर। ये देखेंगे यहाँ पर ये आपको स्ट्रक्चर का प्लान दे रखा है जो कि फर्स्ट पेज में दे रखा है। ये देखेंगे आप,
जानी चाहिए ना गाड़ी।
ये आपको दे रखा है। तो Toe wall की लेंथ इस तरह से आती है, ये आपका Toe wall का लेंथ होगा इस तरह से। यहाँ पे आप देखेंगे ये Toe wall का जो लेंथ है वो इस तरह से आएगा,
Major stress involving
ये इस तरह से आपका Toe wall का लेंथ आएगा। अब ये Toe wall का लेंथ कैसे निकलेगा वो मैं आपको सिखाऊंगा, लेकिन इस वीडियो में नहीं सिखाऊंगा, वो मैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में सिखाऊंगा, क्योंकि ये वीडियो क्या है काफ़ी लंबा हो रहा है। इस Toe wall का हम लेंथ निकाल सकते हैं, वो कैसे निकालेंगे वो मैं आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा। ये देखेंगे इस तरह से आपको ये पूरा फ्लेयर ओपन दे, ये आपको पूरा फ्लोर एप्रॉन दे रखा है और ये आपका रिटर्न वॉल दे रखा है। इसका हम एनालिसिस करके हम निकाल सकते हैं आपकी Toe wall को। इसमें काफ़ी टाइम लगेगा, तो मैं आपको ये किसी नेक्स्ट वीडियो में समझाऊंगा। आई होप कि आपको ये समझ में आया हो Toe wall क्या होता है, हम Toe wall को क्यों प्रोवाइड करते हैं, कंस्ट्रक्शन साइट पे आपको Toe wall कैसा दिखाई देगा और ड्राइंग में इसका हम किस तरह से एनालिसिस करते हैं। ये सारी चीज़ें आई होप कि आपको समझ में आई हो। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप इसको लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने फेलो सिविल इंजीनियर्स के साथ आप इसको शेयर करिए। और आप इसी तरह से क्वालिटी कंटेंट देखना चाहते हैं तो प्लीज़ आप हमारे channel REINFORCE training institute for civil engineers को सब्सक्राइब करिए, तो आपको इसी तरह से क्वालिटी कंटेंट मिलता रहेगा। Okay, thank you so much and see you in next video.